नमस्कार दोस्तों, शुभ प्रभात। आज है 30 अगस्त, दिन है रविवार। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रॉयल एमपी में। यहाँ पर आप सुनते हैं Madhya Pradesh की सभी महत्वपूर्ण खबरें। खबरों की शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों से। अनलॉक फोर की गाइडलाइंस जारी, सात सितंबर से मेट्रो रेल सर्विसेज शुरू होंगी। Madhya Pradesh में आफत की बारिश, होशंगाबाद, सीहोर और रायसेन में बाढ़ से हालात बिगड़े। Madhya Pradesh में कोरोना से 22 लोगों की मौत और रेलवे भर्ती बोर्ड करेगा पैंतीस हज़ार दो सौ आठ वैकेंसियों के लिए नोटिफिकेशन जारी। खबरों पे चलते हैं विस्तार से। अनलॉक फोर की गाइडलाइंस जारी हो चुकी है। अगर आपको सितंबर से शुरू होने जा रहे अनलॉक चार का इंतज़ार था तो इसकी गाइडलाइंस जारी हो गई हैं। पाँच महीने के बाद तीन बड़ी रियायतें दी जा रही हैं। पहली बड़ी छूट ये है कि सात सितंबर से मेट्रो सर्विसेज शुरू करने की इजाज़त दे दी गई है। इसके बारे में गाइडलाइंस अलग से जारी होंगी। दूसरी बड़ी बात यह है कि हर तरह के गैदरिंग 21 सितंबर से शुरू हो सकेंगे, लेकिन 100 लोगों की लिमिट के साथ। और तीसरी बात यह है कि स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, लेकिन नवीं से बारहवीं के बच्चे टीचर से गाइडलाइंस लेने के लिए अपनी इच्छा से स्कूल जा सकेंगे। गाइडलाइंस के बारे में अब सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं। दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और बेंगलुरु जैसे शहर चाहते थे कि मेट्रो सर्विसेज की शुरुआत हो। अनलॉक फोर के तहत राज्य सरकारें सात सितंबर से इसकी शुरुआत कर सकेंगी। इसमें सफ़र कैसा होगा और किन बातों का ध्यान रखना होगा, इसके लिए शहरी विकास मंत्रालय अलग से स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी करेगा। 22 मार्च को जब जनता कर्फ्यू लगा था, उसके पहले से ही देश भर में राज्य सरकारों ने धार्मिक, सांस्कृतिक, अकादमिक, खेल, मनोरंजन और राजनीतिक आयोजनों पर रोक लगा दी थी। अब इन्हें 21 सितंबर से दोबारा शुरू करने की इजाज़त दी गई है। इनके लिए ओपन एयर थिएटर्स भी 21 सितंबर से खोल दिए जाएंगे, लेकिन इस तरह के कार्यक्रमों के लिए कुछ शर्तें हैं।
ऐसे जमावड़ों में सौ से ज़्यादा लोग इकट्ठा नहीं हो सकेंगे। जमावड़ों में शामिल होने वालों के लिए मास्क ज़रूरी होगा। जहां इस तरह के कार्यक्रम हो रहे हैं, वहां सोशल डिस्टेंसिंग के उपाय करने ज़रूरी हैं। जहां जमावड़े होंगे, वहां पर थर्मल स्क्रीनिंग और हैंड सैनिटाइज़र या हैंड वॉश की सुविधा ज़रूरी है। इसका जवाब नहीं है स्कूल कॉलेज खुलेंगे या नहीं। गाइडलाइंस में सिर्फ इतना कहा गया है कि नवीं से बारहवीं के बच्चे गाइडलाइंस के मुताबिक अपने टीचर्स से गाइडेंस लेने के लिए अपनी मर्जी से स्कूल जा सकेंगे। इसके लिए उन्हें अपने पेरेंट्स या गार्जियन से लिखित में मंजूरी लेनी होगी। National skill training institute, industrial training institute, ITI और शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग सेंटर्स में ट्रेनिंग दी जा सकेगी। National institute for entrepreneurship and small business development, Indian institute of entrepreneurship में भी ट्रेनिंग शुरू हो सकेगी। सिर्फ पीएचडी कर रहे रिसर्च स्कॉलर्स के लिए हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट खुलेंगे। टेक्निकल और प्रोफेशनल कोर्सेज के जिन पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए लेबोरेटरी का इस्तेमाल या एक्सपेरिमेंट वर्क जरूरी है, वे कॉलेज जा सकेंगे। राज्यों राज्यों से बातचीत के बाद हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट इन्हें खोलने की इजाज़त देगा। केंद्र सरकार की गाइडलाइंस से तो इस, ऐसा ही इशारा मिल रहा है। इसमें कहा गया है कि राज्य सरकारें अब राज्य, जिला, सब डिवीज़न, शहर या गांव के स्तर पर कंटेनमेंट जोन के बाहर केंद्र सरकार से सलाह किए बिना लॉकडाउन नहीं लगा सकेगी। रेगुलर पैसेंजर्स ट्रेन सर्विसेज बंद रहेंगी। अभी सिर्फ चुनिंदा ट्रेनें चल रही हैं। इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी बंद रहेंगी। अभी सिर्फ वंदे भारत मिशन के तहत उड़ानें चल रही हैं। मल्टीप्लेक्सेस बंद रहेंगे। Cinema hall, swimming pool, entertainment park, close theatre बंद ही रहेंगे। तो ये थी गाइडलाइंस अनलॉक फोर के बारे में। दूसरी खबर है Madhya Pradesh में आफत की बारिश को लेकर। प्रदेश के नौ जिलों के तीन सौ चौरानवे से अधिक गांवों में बाढ़ से हालात खराब हैं। बाढ़ में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने और उन तक मदद पहुंचाने के लिए एयरफोर्स से हेलीकॉप्टर मांगे गए हैं। खराब मौसम के कारण दो हेलीकॉप्टर्स को वापस लौटना पड़ा। अब रविवार सुबह हेलीकॉप्टर आने की उम्मीद है। अब तक सात हज़ार से अधिक लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। होशंगाबाद में नर्मदा नदी खतरे के निशान से 18 फीट ऊपर बह रही है। खतरे का निशान नौ सौ चौंसठ फीट है, जो बढ़कर शाम सात बजे तक नौ सौ बयासी हो गया। बरगी, बारना, तवा डैम से लगातार पानी आने से होशंगाबाद जिले के एक सौ बयासी गांव प्रभावित हुए हैं। सूचना के बाद मोर्चा संभालने पहुंचे एनडीआरएफ की टीम हालात को पूरी तरह से काबू में नहीं कर पाई। इसके बाद प्रशासन ने सेना की मदद मांगी है। बताया जा रहा है कि रात 10 बजे तक सेना की 90 सदस्यीय टीम मोर्चा संभालेगी।
उधर राजधानी भोपाल में भी शुक्रवार से लगातार बारिश का दौर जारी है। शनिवार सुबह छः बजे तक भोपाल में संतानवे दशमलव सात मिलीमीटर पानी रिकॉर्ड किया गया। दरअसल लगातार हुई बारिश से प्रदेश में दो सौ इक्यावन में से 120 डैम में पानी क्षमता से 90 परसेंट से ज़्यादा हो चुका है। ऐसे में ज़्यादातर डैम को गेट खोलने से निचले स्तरों में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। मौसम विभाग ने अगले 48 घंटे में मौसम के अधिकांश जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। मौसम विभाग ने छिंदवाड़ा, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, शाजापुर और आगर में रेड अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा भोपाल और इंदौर समेत 18 जिलों में तेज बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने होशंगाबाद जिले में बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का हवाई जायजा भी लिया है। अगली खबर है कोरोना को लेकर। Madhya Pradesh में कोरोना से 22 मौतें हुई हैं। सत्ताईस हज़ार एक सौ सत्तावन में से चौदह सौ बयालीस पॉजिटिव रिपोर्ट्स आई हैं। Madhya Pradesh में कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम के लिए अब किसी भी स्तर पर गंभीरता नज़र नहीं आ रही है। नतीजा, Madhya Pradesh की पॉजिटिविटी रेट दो परसेंट से बढ़कर पाँच परसेंट पर आ गई है। पिछले 24 घंटे में सत्ताईस सौ सत्ताईस हज़ार एक सौ सत्तावन सैंपल की जांच की गई, जिसमें से 155 सैंपल रिजेक्ट हो गए। सत्ताईस हज़ार दो नागरिकों में से चौदह सौ बयालीस पॉजिटिव पाए गए हैं, यानी आज का पॉजिटिविटी रेट पाँच परसेंट से अधिक रहा। यदि यही हालत रहे तो विधानसभा उपचुनाव आते आते पॉजिटिविटी रेट आठ परसेंट और दीपावली के आसपास दस परसेंट हो जाएगा। बताने की ज़रूरत नहीं है कि दस परसेंट रेट की कंडीशन में महामारी से हाहाकार की स्थिति बन जाएगी। संचालनालय स्वास्थ्य सेवाएं Madhya Pradesh द्वारा जारी कोरोना वायरस मीडिया बुलेटिन दिनांक 29 अगस्त 2020 के अनुसार पिछले 24 घंटे में सत्ताईस हज़ार एक सौ बावन सैंपल की जांच की गई, 155 रिजेक्ट हो गए, पच्चीस हज़ार सात सौ दस सैंपल नेगेटिव पाए गए, चौदह सौ बयालीस पॉजिटिव पाए गए, बाईस मरीजों की मौत हो गई, एक हज़ार सत्रह मरीज डिस्चार्ज हो गए। Madhya Pradesh में संक्रमित नागरिकों की कुल संख्या साठ हज़ार आठ सौ पचहत्तर हो चुकी है। मरने वालों की संख्या तेरह सौ पैंतालीस हो चुकी है और स्वस्थ हुए नागरिकों की संख्या छियालीस हज़ार चार सौ तेरह है। Madhya Pradesh में पूरा फोकस सैंपल कलेक्ट करना, पॉजिटिव मरीजों को होम आइसोलेशन और गंभीर मरीजों को कोविड नाइन्टीन सेंटरों में भर्ती करना एवं कंटेनमेंट घोषित करने पर लगाया जा रहा है। जबकि संक्रमण को रोकने के लिए पब्लिक प्लेस का सैनिटाइजेशन, पब्लिक प्लेस पर हैंड वॉश की सुविधा उपलब्ध कराना, पब्लिक प्लेस पर सरकारी कर्मचारियों को फेस मास्क चेक करने के लिए तैनात करना सबसे प्रमुख है, जो कि नहीं किया जा रहा है। Madhya Pradesh में सरकार ने फेस मास्क की जिम्मेदारी सबसे कम कर्मचारी संख्या वाले पुलिस विभाग और नगरीय प्रशासन को दी है। स्वाभाविक है, नतीजे यही आएंगे।
अगली खबर है, रेलवे ने पैंतीस हज़ार दो सौ आठ वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। भारत सरकार ने ग्रेजुएट एवं अंडर ग्रेजुएट कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकें ऐसी कुछ पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इसमें चौबीस हज़ार छः सौ पाँच पद ग्रेजुएट्स के लिए और दस हज़ार छः सौ तीन पद अंडर ग्रेजुएट के लिए हैं। ट्रैफिक असिस्टेंट के पद के लिए चयनित उम्मीदवारों को seven CPC pay matrix level चार के अनुसार पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये प्लस ग्रेड पे का भुगतान किया जाएगा। बेसिक सैलरी के अलावा कैंडिडेट्स को अन्य बेनिफिट्स जैसे DA, HRA, transport allowance, pension scheme, medical benefits और अन्य स्पेशल सुविधाएं भी दी जाएंगी। ट्रैफिक असिस्टेंट की जिम्मेदारियां होती हैं यातायात और सिग्नल की जिम्मेदारी। इसके लिए अलग अलग शिफ्टों में काम करना होता है। इसके अलावा इस वैकेंसी के तहत अप्लाई करने वाले कैंडिडेट के पास भविष्य में प्रमोशन की अच्छी संभावना है। बता दें, इस समय रेलवे की ओर से तमाम पदों पर वैकेंसी निकाली जा रही हैं, तो इस समय युवाओं के पास सरकारी नौकरी लेने का अच्छा मौका है। ट्रैफिक असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अप्लाई करने वालों की मिनिमम आयु 18 साल होनी चाहिए। इसके अलावा अधिकतम 33 साल तक के कैंडिडेट्स इस वैकेंसी पर अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट्स को अधिकतम आयु सीमा में तीन साल और एससी एसटी कैंडिडेट को पाँच साल की छूट दी गई है। ट्रैफिक असिस्टेंट वैकेंसी पर अप्लाई करने वाले कैंडिडेट के पास ग्रेजुएशन या उसके बराबर की कोई डिग्री होना चाहिए। इसके अलावा डिग्री किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ही होना चाहिए। तो ये थी आज की खबरें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए। कल मिलते हैं, धन्यवाद।